नमस्कार, आप देख रहे हैं TV 24, आपके साथ मैं हूँ अंकिता। शुरुआत बड़ी खबर के साथ करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं अयोध्या विवाद जमीन की 26वीं बरसी की। विवादित ढांचा विध्वंस की बरसी पर सियासत जोरों पर है। हिंदू संगठन आज शौर्य दिवस के तौर पर इसे मना रहा है और विपक्ष काला दिवस मना रहा है। अयोध्या में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। एक तरफ हिंदू संगठनों के शौर्य दिवस और दूसरी तरफ विपक्ष के काला दिवस के आयोजन ने सरकार के लिए चुनौती खड़ी कर दी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शांति व्यवस्था कायम रखने के मद्देनजर अधिकारियों की जवाबदेही तय की है। राम MANDIR निर्माण को लेकर शुरू हुए संतों के आंदोलन की वजह से इस बार राजनीतिक हलचल बढ़ी है। लोकसभा चुनाव करीब होने से आयोजन को लेकर विभिन्न संगठन सक्रिय हैं। प्रदेश में कानून व्यवस्था को लेकर सरकार सजग है। बुलंदशहर में गौकशी और इंस्पेक्टर समेत दो हत्याओं ने पहले से ही सरकार की पेशानी पर बल ला दिया है। खुफिया एजेंसियों से लेकर जिलों की पुलिस को अलर्ट किया गया है। 6 दिसंबर को विश्व हिंदू परिषद अयोध्या समेत प्रदेश भर में शौर्य दिवस मनाया रहा है और इन आयोजनों में BJP की सीधी भागीदारी नहीं रहेगी। पूर्व मंत्री शिवपाल सिंह यादव की प्रगतिशील समाज पार्टी 6 दिसंबर को काला दिवस के रूप में इसे मना रही है। तो अयोध्या में विवादित ढांचा विध्वंस की आज 26वीं बरसी है। विवादित ढांचा विध्वंस की बरसी पर सियासत भी जोरों पर है। हिंदू संगठन आज शौर्य दिवस के तौर पर इसे मना रहा है तो विपक्ष काला दिवस के तौर पर। वहीं 6 दिसंबर है आज, इसीलिए सुरक्षा के पूरे इंतजाम भी किए गए हैं। पुलिस पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रही है। चप्पे चप्पे पर पुलिस की पैनी नजर है। अयोध्या को छावनी में तब्दील कर दिया गया है। तो आपको बता दें कि 26 साल हो गए हैं। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे में BABRI MASJID को ढहाया गया था और उसके बाद से तनाव अब तक भी बरकरार है। वो जख्म लोगों के जहन में आज भी ताज़ा है। तो वहीं कोई अप्रिय घटना ना हो जाए, पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तैद है। हर आने जाने वालों पर कड़ी नजर, कड़ी निगाहें पुलिस की बनी हुई हैं। हर गाड़ी की चेकिंग की जा रही है ताकि कोई अप्रिय घटना ना हो जाए। तो सियासत भी जोरों पर है इस पूरे मामले को लेकर।
एक तरफ इसे शौर्य दिवस के तौर पर हिंदू संगठन मना रहा है तो दूसरी तरफ विपक्ष इस पर काला दिवस के तौर पर इसे मना रहा है। इस मामले में और अधिक जानकारी के साथ हमारे संवाददाता दिनेश त्रिपाठी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं। सीधे रुख करते हैं दिनेश का। दिनेश, उन्नीस के बाद 2018 कितना बदलाव आया है? जख्म अभी भी लोगों के जहन में क्या ताजा है?
जी बिल्कुल, अभी मेरे साथ हनुमानगढ़ी के मुख्य पुजारी महंत राजू दास जी हैं। मैं उनसे जानना चाहूँगा कि दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे छः दिसंबर के बाद आज 2018 6 दिसंबर में क्या बदलाव है, ये राजू जी महाराज बताएंगे मुझे। राजू जी, दो हज़ार उन्नीस सौ बानवे छः दिसंबर और आज छः दिसंबर 18 आ गया, क्या बदलाव देख रहे हैं आप अयोध्या में?
अयोध्या में 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से लेकर आज सन 2018 चल रहा है। इसके बीच में अयोध्या का डेवलप से लेकर हर एक चीज़ में बदलाव है, लेकिन बदलाव से हमको अब मतलब नहीं है। मतलब ये है कि अयोध्या सनातन धर्म की मुख्य केंद्र है, जहाँ पे भगवान श्री राम लला टेंट में विराजमान है, जिसके नाम पर चाहे पक्ष का हो चाहे विपक्ष का हो, राजनीतिक दल एक से एक सौ तीन सौ तेरह तक पहुंच जाती है, जिसको कोई नहीं जानता वो विधायक और सांसद हो जाता है राम के नाम पर। और उसके बाद राम जी वैसे ही टेंट में विराजमान है, जहां आप अभी दर्शन करने जाओगे तो जेल के तरीके वहां पे पुष्प माला नहीं ले जा सकते, कुछ चढ़ाने के लिए प्रसाद नहीं ले जा सकते। तो जहां भगवान राम विराजमान है, हिंदू जनमानस का आस्था का केंद्र है, वहां पर ऐसी व्यवस्था नहीं होनी चाहिए। और सरकार से चाहे पक्ष का हो चाहे विपक्ष का हो, सबसे आग्रह करना चाहूंगा हिंदू जनमानस की तरफ से कि अब राजनीति बंद, और जहां पर राम जी विराजमान है वहां भव्य राम जन्मभूमि MANDIR का निर्माण हो, यही हिंदू जनमानस चाहता है।
जी राजू जी, दर्शनार्थियों को लेके क्या कहेंगे? 6 दिसंबर आज के दिन दर्शनार्थियों का सामान्य दिनों की अपेक्षा आना जाना कम है या वैसे ही है?
अयोध्या में उत्सव के तरीके मनाते हैं। लोगों लोग साधु संत अपने MANDIR के बाहर दीप जलाते हैं। हनुमानगढ़ी सीढ़ी पे कम से कम ग्यारह मतलब पूरे दीप से भरा रहता है, दीप प्रज्वलित होता है। और सामान्य तरीके से आज तमाम बाहर से लोग आते हैं, रामलला का दर्शन करते हैं। विश्व हिंदू परिषद के द्वारा आयोजित धर्म सभा होता है, उस धर्म सभा में लोग शामिल होते हैं, संतों का दिशा निर्देश लोग सुनते हैं। लेकिन हिंदू जनमानस के अंदर एक टीस है, हिंदू जनमानस यही कहता है कब तक हम शौर्य दिवस के रूप में भगवान टेंट में विराजमान रहेंगे, कब तक मनाएंगे, इसको भव्यता के रूप में MANDIR निर्माण कराओ, यही नेताओं से, सभी हिंदू धार्मिक संगठनों से यही हिंदू जनमानस का आग्रह रहता है।
लेकिन लेकिन दिनेश, ये पूरा मामला तो अभी कोर्ट में विचाराधीन है और ऐसे में ये तमाम लोग क्या कुछ चाहते हैं?
जी राजू जी, अब शौर्य दिवस किस रूप में मनाएंगे आज आप?
आज तो शौर्य दिवस भव्यता के रूप में हम लोग मनाते हैं, सभी मठ MANDIR के बाहर में दीप प्रज्वलित करते हैं।
राजू जी, कोर्ट में है मामला, कोर्ट में विचाराधीन है, तो सरकारें क्या कर सकती हैं इसमें?
अरे वाह, क्या बात करते हैं। मैं कोर्ट से कोर्ट से यह आग्रह करना चाहूंगा, कोर्ट के पास रात्रि में 12 बजे आतंकवादियों के सुनवाई के लिए समय है, ऐसे कानून लाने के लिए समय है जहां लोगों में मतभेद पैदा हो, और कोर्ट के पास यह समय नहीं है कि इतना गंभीर हम लोग के लिए तो आस्था का विषय है, लेकिन कोर्ट के लिए, राजनेताओं के लिए एक मुद्दा है। तो ऐसे मुद्दा को कोर्ट को तुरंत खुद संज्ञान में लेकर उसको खत्म करना चाहिए। मैं दुर्भाग्य मानता हूं उच्चतम न्यायालय का कि जब राम जन्मभूमि की फाइल गई तो दो मिनट उनको देखने का समय भी नहीं मिला, ऐसे बहा दिया कि मेरे पास समय नहीं है। यह दुर्भाग्य नहीं है? तो मैं वैसे कोर्ट से क्या विश्वास करूं जो कोर्ट जान रहा है कि पूरे भारत में हिंदू और मुसलमान लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, कट रहे हैं, तमाम नुकसान है, कोर्ट को यह संज्ञान में नहीं लेना चाहिए? उनको दिखाई नहीं देता ये चीज, तमाम चीज जैसे आतंकवादियों का मामला दिखाई देता है उनको, और ये चीज नहीं दिखाई देता। कोर्ट से आग्रह करना चाहूंगा, विनम्र निवेदन करना चाहूंगा कि जो नेता और तमाम संगठन इसको भुना रहे हैं, इसको खत्म करने के लिए जल्द से जल्द, क्योंकि देखिए जितने साक्ष्य मिले हैं, जितने प्रमाण मिले हैं, जितने आधार मिले हैं, वैज्ञानिक तौर पे वो हिंदू जनमानस के पक्ष में है। शास्त्र के तरफ जाएंगे तो शास्त्र में वाल्मीकि रामायण में वर्णन देख लीजिए, रामचरितमानस में वर्णन देख लीजिए, उसमें अयोध्या भगवान राम की जन्मस्थली है और जन्मस्थली पे भव्य राम जन्मभूमि MANDIR बनना चाहिए।
जी।
वहीं दिनेश, जिस तरह से इनकी मांग यहाँ पर है, ये चाहते हैं कि जल्द से जल्द इस मसले का फैसला हो, जल्द से जल्द इस मसले का हल भी यहाँ पर निकले, लेकिन दिनेश कहीं ना कहीं अब इस पूरे मामले को लेकर राजनीति भी होती हुई नजर आ रही है, जहां पर तमाम हिंदू संगठन यहाँ पर इसे शौर्य दिवस के तौर पर मना रहे हैं, तो वहीं विपक्ष की बात करें तो काला दिवस के तौर पर भी इस दिन को मनाया जा रहा है।
हमारे साथ राजू जी, आप लोग शौर्य दिवस मना रहे हैं, BJP संघ और संघ से जुड़े जितने भी उसके शाखाएं हैं सब शौर्य दिवस मना रही है, और विपक्ष जो है काला दिवस के रूप में मना रही है, उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए ऐसा है, विपक्ष तो कोई है ही नहीं। आ, बाबर एक विदेशी आक्रमणकारी था, वो कोई आ, हमारा वो आ, आ, वो कोई आ, मतलब कोई विचारधारा नहीं था। तो जो विपक्ष जो मना रहा है काला दिवस, वो वही लोग मना रहे हैं जिनको ज्ञान नहीं है, कि बाबर क्या था, इसके नाते वो काला दिवस मना रहे हैं, उनके लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। अगर अयोध्या में आप देखोगे कि हमारे हनुमानगढ़ी MANDIR से जुड़ा हुआ चार पांच MASJID अयोध्या के साधु संतों ने उनको बना के दिया, तब वो किस बात पे काला दिवस मना रहे हैं? आपको जानकारी होनी चाहिए कि जस्ट पास में अड़गरा MASJID है, वहां पर हनुमानगढ़ी की जमीन है। जब उच्च न्यायालय ने कह दिया कि जब तक ये MASJID खड़ी है तभी तक रहेगी, लेकिन अयोध्या के साधु संतों ने उसको भव्यता आप देखोगे कि बहुत भव्य बनवा के दिया है। इतना यहाँ के साधु संत कर रहा है तो मुसलमानों को आगे आकर और पहल करना चाहिए कि अयोध्या में भगवान राम की जन्मस्थली है, बाबर नाम का कोई चीज नहीं है, आप भव्य राम जन्मभूमि MANDIR का निर्माण करो, तब तो आपस में सामंजस्य बैठेगा। खाली हम ही करते रहेंगे, कब तक हम शांत बैठेंगे, कब तक आपको हम भाई जात के नाम पे, धर्म के नाम पे तो आ, क्या नाम है, देश का बंटवारा हो गया ना, दो दो देश मुसलमानों को मिल गया, हिंदुओं को क्या मिला? तो हिंदू कब तक कुर्बानी देते रहेगा? अब नहीं चलेगा। अब जो गम मना रहे हैं, जो काला दिवस मना रहे हैं, उनसे आग्रह है, निवेदन है, इतिहास को पढ़ें, इतिहास को समझें और हिंदुस्तान को समझें, अयोध्या को समझें और वो खुद स्वयं आकर राम जी का MANDIR निर्माण में सहयोग करें।
बिल्कुल, साथ ही साथ दिनेश, बहुत सारे लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं, वो किस तरह से इस दिन को देखते हैं और साथ ही साथ उनकी क्या कुछ मांग है, वो क्या कुछ यहाँ पर चाहते हैं?
जी, हमारे साथ और लोग भी हैं, मैं उनसे जानने की कोशिश करता हूं कि वो क्या चाहते हैं भगवान राम के बारे में। जी, आप कहाँ से आए हैं?
जी, बाराबंकी से।
दर्शन हो गई?
जी हाँ, दर्शन हो गए।
क्या चाहते हैं आप अयोध्या में?
मैं चाहता हूँ कि भव्य राम MANDIR का निर्माण हो, क्योंकि ये करोड़ों हिंदुओं के आस्था का प्रतीक है और पुराने पुराण में, वाल्मीकि रामायण में, मानस में सारा प्रमाण हम लोगों के पक्ष में है, विज्ञान भी सिद्ध करता है, तो इसलिए यहाँ बनना चाहिए।
आप कहाँ से आए हो?
महाराजगंज जिले से।
क्या चाहते हो? दर्शन हो गया?
हाँ, दर्शन हो गया। हम ये चाहते हैं कि हम रहें वरना मत रहें, लेकिन राम MANDIR जरूर बने। मिट्टी में मिला दो उन गिद्धों को जो घर में बैठकर घात करे, जीप काट लो उन कुत्तों को जो राम MANDIR के बारे में बात करे। जय श्री राम।
आप कहाँ से आए हो?
महाराजगंज जिला से।
दर्शन हो गया? क्या चाहते हो आप?
दर्शन जी हो गया। श्री राम MANDIR का निर्माण चाहते हैं।
कैसे चाहते हो MANDIR का निर्माण हो?
सीधी उंगली से नहीं, टेढ़ी उंगली से।
आप कहाँ से आए हो?
सिसवा बाजार से।
जी,
सिसवा बाजार से, जिला महाराजगंज।
क्या चाहते हो आप?
राम MANDIR का निर्माण हो।
MANDIR का निर्माण कैसे हो? MANDIR का निर्माण
कैसे हो, जैसे सहयोग किया जाए वैसे हो।
आप कहाँ से आए हो?
महाराजगंज से आए हैं।
जी,
महाराज।
चाहते हो MANDIR बने ना बने?
बने, हम यही चाहते हैं कि MANDIR अवश्य बने अयोध्या का।
पहले रोजगार पहले रोजगार चाहिए या पहले MANDIR चाहिए?
अयोध्या MANDIR पहले MANDIR चाहिए, उसके बाद रोजगार चाहिए।
आप कहाँ से आए हो?
मेरा नाम राज पांडे है, महाराजगंज जिला से आए हैं। हम तो यही चाहते हैं कि साम दाम दंड भेद हर तरीके से अपना कर राम MANDIR का निर्माण कराएंगे हम लोग।
माता जी आप कहाँ से आई हैं?
हम महाराष्ट्र।
दर्शन हो गया?
दर्शन हो गया।
क्या चाहते हैं भगवान राम टेंट में रहे या भव्य MANDIR बने?
भव्य MANDIR बने, एक महीने के अंदर बने, वो भी एक महीने के अंदर शुरू होना चाहिए।
आप कहाँ से आए हो?
जालना महाराष्ट्र. जालना.
कहाँ क्या चाहते हैं?
राम MANDIR बने.
बिल्कुल बिल्कुल दिनेश, तो पूरे देश भर से लोग यहां पर रामलला के दर्शन के लिए पहुंचे हुए हैं।
आप भी।
आज का दिन बेहद खास, बेहद अहम इसलिए भी हो जाता है क्योंकि आज 6 दिसंबर है और कड़ी सुरक्षा व्यवस्था पुलिस प्रशासन की तरफ से की गई है। तो वहां पर मौजूद सैकड़ों की तादाद में लोग यहां पर ये चाहते हैं कि वहां पर राम MANDIR का निर्माण।